वो कहते हैं ना 900 चूहे खा के बिल्ली चली हज को। इमरान खान ने दुनिया भर के सिख समुदाय से मांगी है मदद और अब नया ढोंग रच रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ चीन में 10 रहस्यमयी विस्फोट, भयानक हो गई है स्थिति, और वो भी चीन के बेहद खास इलाकों में। आखिर कौन कर रहा है इन हमलों को? क्या चीन पे टारगेट बनाना शुरू हो गया? जानेंगे इन खबरों को विस्तार से। पाकिस्तान में हिंदू और सिख समुदाय के साथ क्या होता है ये पूरी दुनिया को पता है। इन दोनों ही समुदायों के साथ लगातार अत्याचार होता रहता है। कभी हिंदू मंदिरों के तोड़े जाने की खबर आती है तो कभी सिख अल्पसंख्यकों की हत्या की खबर आती है। इन सारी घटनाओं में पाकिस्तान की इमरान सरकार अपनी आंखें मूंदे रहती है। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है सितंबर महीने में खबर आई थी कि पेशावर में कुछ लोगों ने एक सिख की गोली मारकर हत्या कर दी। मृतक का नाम था सरदार सतनाम सिंह। वो एक सिख हकीम थे जो पेशावर में अपना क्लिनिक चलाते थे। जानकारी के मुताबिक लोगों की भीड़ के सामने उन्हें निशाना बनाया गया और वहां से हमलावर बड़ी आसानी से निकल गए। ये सारी स्थिति है, पर इसके बावजूद दुनिया भर के सिख से चाहिए इमरान खान को मदद, और वो मदद किस लिए चाहिए? तो वो कह रहे हैं हमें पैसे भेजो, हम करतारपुर कॉरिडोर को और भी अच्छा बनाएंगे, इसका नवीनीकरण करेंगे, इसमें बहुत सारी चीजें लगवाएंगे। इमरान खान ने ट्विटर के जरिए संदेश दिया कि आज करतारपुर कॉरिडोर की दूसरी वर्षगांठ है। ये एक सद्भावना का गलियारा है जो भारत के सिख समुदाय को उसके सबसे पवित्र स्थलों में से एक तक पहुंचने की अनुमति देता है, और हम अल्पसंख्यकों के प्रति बहुत ही जिम्मेदार हैं और अपने वादा को निभाते हैं। आपको बता दें, करतारपुर कॉरिडोर सिख समुदाय में एक बहुत ही पवित्र जगह मानी जाती है और इसी चीज का फायदा उठाना चाहता है इमरान खान और पाकिस्तान, जो झूठी प्रतिबद्धता दिखला रहा है कि हम अल्पसंख्यकों की सुरक्षा करते हैं। वो हालात पाकिस्तान में देखकर ही समझ में आ रहा है। और जिस तरीके से अफगानिस्तान में अब तालिबान सिखों को ये कह रहा है कि या तो धर्म बदलो या फिर देश छोड़ो, उससे भी देखने को मिलता है कि ये किस तरह के कट्टरपंथी सोच वाले हैं। दरअसल पाकिस्तान को इस वक्त चाहिए पैसे, और वो पैसे कहीं से भी वो लेना चाहता है। यही वजह है कि जहां मौका मिलता है इमरान खान अपना कटोरा निकाल देता है। अब करतारपुर कॉरिडोर के बहाने उसे सिख समुदाय से चाहिए पैसे। दुनिया भर में सिख समुदाय एक ऐसी कौम है जो मानी जाती है अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए। इमरान खान जानता है कि यहाँ से थोड़ी बहुत मदद मिल सकती है, जिससे पाकिस्तान अपने लिए इस्तेमाल करेगा, न कि करतारपुर कॉरिडोर के लिए। अगर अल्पसंख्यकों के प्रति सचमुच पाकिस्तान सरकार सजग रहती तो 30 प्रतिशत से 1-2 प्रतिशत जनसंख्या नहीं पहुंच जाती। आए दिन धर्मांतरण और उत्पीड़न पाकिस्तान में चलता रहता है। खैर, वहीं दूसरी तरफ चीन में रहस्यमयी विस्फोट हो रहे हैं और चीन इस मामले में चुप है। लेकिन आज जानेंगे सच्चाई की सात दिन के अंदर चीन के अंदर क्या कुछ चल रहा है और चीन इस भयानक स्थिति में कैसे फंस गया है। आपको बता दें, इसी वक्त चीन में सीसीपी की मीटिंग चल रही है और सीसीपी की इस मीटिंग के लिए जिनपिंग ने तो पिछले दो साल से चीन को छोड़ा नहीं, क्योंकि यही वो मौका है जहां से जिनपिंग माओ जैसे लीडर बन सकता है, यानी कि आजीवन पद पर बना रहेगा राष्ट्रपति पद पर। और इसके लिए जिनपिंग नई नई चालें चल रहा है। हालांकि चीन की बात अगर हम करें तो चीन एक ऐसा देश है जहां से कोई भी सूचना निकलकर बाहर आना बहुत ही टेढ़ी खीर है, लेकिन जो हरकतें चल रही है वो दिखा रही है कि चीन में तबाही का बहुत बड़ा मंजर शुरू हो चुका है। अभी डेल्टा वेरिएंट ने जिस तरीके से चीन में तबाही मचाई है वो बहुत ही खतरनाक है। पैंतीस हजार लोगों को सिर्फ डिज्नीलैंड में बंद कर दिया गया एक परीक्षण के नाम पर। यहाँ तक कि चीनी सरकार अब कैश ऑफर कर रही है कि जो भी अगर सूचना देता है उसके आसपास महामारी के लक्षण वाले लोगों की, तो उन्हें पैसे दिए जाएंगे। हालात बहुत बुरे हो रहे हैं। यहाँ तक कि जो रियल एस्टेट है चीन के, जो बहुत ही मजबूत अंग माने जाते हैं, वो अब टूट रहा है। एवरग्रांड को एक बहुत बड़ी रकम अभी हाल में ही देनी है और अगर वो नहीं दे पाता है तो दिवालिया हो जाएगा। रियल एस्टेट से लेकर महामारी से लेकर हर चीज में फंसा हुआ है चीन। इन सब के बीच अक्टूबर 21, ये जो शहर है लियोनिंग, चीन चीन का, यहाँ पर एक रेस्टोरेंट में ब्लास्ट होता है और जिसमें बड़ी संख्या में लोग मारे जाते हैं। चीन नंबर बतलाता है सिर्फ पाँच और चीन ये कहता है कि इस रेस्टोरेंट में जो पाइपलाइन थी वो पाइपलाइन काफी पुरानी थी, गैस पाइपलाइन, जिसकी वजह से ये ब्लास्ट हुआ। अक्टूबर 22, ठीक एक दिन बाद, इनर मंगोलिया में एक चीन के केमिकल प्लांट में विस्फोट होता है जिसमें चार लोग मारे जाते हैं और तीन घायल हो जाते हैं। ये आधिकारिक आंकड़ा है चीन का, सच्चाई इससे कहीं ज्यादा विपरीत है। दो दिन बाद अक्टूबर 24 को दो विस्फोट एक साथ होते हैं, एक नानजिंग में और दूसरा वांग वांग फैनडियांग सिटी में। नैनजिंग जो कि एक यूनिवर्सिटी लैब थी और वहां पर ये विस्फोट होता है जिसमें दो लोग मारे जाते हैं, नौ घायल होते हैं और बहुत सारी चीजें होती है। लेकिन चीन ये कहता है कि यहाँ मेंटेनेंस ठीक से चीजों की नहीं हुई थी, इसलिए ये विस्फोट हुए। ये एक लेबोरेटरी था, यहाँ पर ऐसा नहीं है कि कोई टेस्ट ट्यूब ब्लास्ट कर गया, एक्सपेरिमेंट में कुछ गलती हो गई, बल्कि एक बड़े लेवल का हाई इंटेंसिटी का विस्फोट था ये। और ठीक इसके अगले दिन एक और यूनिवर्सिटी में विस्फोट होता है और वो है हुआंगडाओ, और ये विस्फोट होता है फ़ूड स्ट्रीट पे, हुआंगडाओ डिस्ट्रिक्ट के फ़ूड स्ट्रीट पे होता है, जिसका असर ये होता है कि आसपास के लोग लंबे घंटे तक फंस जाते हैं। और बड़ी बात है कि यहाँ पर हुए विस्फोट के बाद चीन कुछ भी नहीं बताता है कि क्या हुआ है, कितने घायल हुए हैं और कितने मारे गए हैं। और ठीक इसके दूसरे दिन अक्टूबर 26 को तीन विस्फोट एक साथ हो रहे हैं, शानडोंग में, जियांगसी में और गुआंगडोंग में। और ये कोई छोटे मोटे लेवल के विस्फोट नहीं है, बल्कि हाई इंटेंसिटी विस्फोट है। शानडोंग में कुछ ट्रक खड़े हैं और उन ट्रकों में अचानक से विस्फोट हो जाता है रहस्यमयी तरीके से, और जिनका असर आसपास के बड़े इलाके तक होता है। जहां पर ये विस्फोट होता है वहां से 20 किलोमीटर दूर लोगों को महसूस होता है कि कुछ हुआ है। इसका मतलब आप समझ लीजिए कि कितना बड़ा विस्फोट है। इन तीन विस्फोटों के बाद 27 अक्टूबर को दो और विस्फोट होते हैं, एक टियानजिन में और दूसरा गुआंगडोंग में। इन सारे विस्फोटों में चीन ने जो आंकड़े बताए हैं बस वही पता है। बहुत ऐसे आंकड़े हैं जिसकी चीन ने बताया ही नहीं है कि क्या है, क्या चल रहा है। अब कहा यह जा रहा है कि चीन के अंदर चीजें ठीक नहीं है, या तो चीन के अंदर के आतंकी संगठन ऐसा कर रहे हैं या फिर चीन पर टारगेट होकर हमले होने शुरू हो चुके हैं। खैर जो भी हो, लेकिन चीन अपनी तबाही को बुला रहा है, ये तो साफ दिख रहा है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या इमरान खान की अपील भरोसे के लायक है? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।